Central power research institute CPRI यानी केंद्रीय विद्युत अनुसंधान संस्थान, इस डिपार्टमेंट में ITI pass out, diploma pass out और ग्रेजुएट कैंडिडेट के लिए वैकेंसी आ चुकी है, जिसके की फॉर्म आपके नवंबर मंथ में भरे जाएंगे। बहुत ही अच्छी वैकेंसी है एंड अभी आईटीआई पास आउट या Diploma या ग्रेजुएट सभी के लिए इन जैसे जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, छोट इसमें वैकेंसी भले कम आती बट ये बहुत अच्छे विभाग होते हैं। ऐसी वैकेंसीज आ रही हैं, बस अब आपको तैयारी की ज़रूरत है। तो स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। आइए देखेंगे इस वैकेंसी का कंप्लीट नोटिफिकेशन। एंड यहाँ आप अगर कैरियर सेक्शन, लेटेस्ट न्यूज़ वाले सेक्शन में चलेंगे तो यहाँ आप देखेंगे short recruitment advertisement notice inviting application for the post आप। इसमें टेक्नीशियन की भी पोस्ट है, वॉचमैन की भी पोस्ट है। कंप्लीट नोटिफिकेशन को हम लोग चेक करेंगे। जैसे उस पर आप क्लिक करेंगे आप देखेंगे इस तरह का कैरियर वाला सेक्शन ओपन हो जाएगा। एंड यहाँ अगर आप वैकेंसी देखें तो किसकी किसकी देखिए, इंजीनियरिंग ऑफिसर ग्रेड वन की है, इंजीनियरिंग असिस्टेंट की है, टेक्नीशियन ग्रेड वन है, असिस्टेंट ग्रेड टू है एंड एमटीएस की वैकेंसी है ग्रेड वन वॉचमैन में। ठीक है, इतना है। एंड जो डिटेल एडवर्टाइजमेंट है वो आपका एक नवंबर 2022 को आ जाएगा, तो हम उस पर डिटेल में वीडियो एंड कैसे फॉर्म अप्लाई करना उसका वीडियो बना देंगे विद सिलेबस। यहाँ पे टेक्नीशियन जो है इसमें अप्लाई करेंगे ITI pass out candidate, engineering assistant में Diploma, इंजीनियरिंग ऑफिसर में ग्रेजुएट। ठीक है, एंड नीचे की वैकेंसीज़ का भी हम लोग देखेंगे पूरा डिटेल। तो ये रहा यहाँ पे नोटिस, इसको कर लिया हमने डाउनलोड, अभी ओपन कर लेते हैं। लास्ट डेट क्या रहेगी, इक्कीस नवंबर, यानी पूरे पूरे आपको इक्कीस दिन का अप्रॉक्स टाइम दिया जाएगा फॉर्म भरने के लिए। तो ये है notice central power research institute की तरफ से, ये शॉर्ट नोटिस है। ये नोटिस आप हमारे Telegram channel tech study ITI से प्राप्त कर सकते हैं, वहाँ पे भी हम शेयर कर देंगे। सारी अपडेट इस टेलीग्राम चैनल पे भी हम शेयर करते रहते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं या सर्च करके भी जुड़ सकते हैं। एंड यूट्यूब पे ज़रूर जुड़ जाइएगा और वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, जिससे कि आपको आने वाली सारी अपडेट एंड इन्फॉर्मेशंस मिलती रहे। यहाँ पे अगर वैकेंसी की बात करें तो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट की आपकी जॉब होने वाली है। एंड जो एप्लीकेशंस आने वाले हैं कितने देखिए, इंजीनियरिंग ऑफिसर ग्रेड वन की वैकेंसी है टोटल बीस, साइंटिफिक या इंजीनियरिंग असिस्टेंट की वैकेंसी है सात, टेक्नीशियन ग्रेड वन की है पंद्रह, असिस्टेंट ग्रेड टू की है सोलह post and MTS grade one watchman की पोस्ट है टोटल सात, जो कि रिजर्व है किसके लिए, एक्स सर्विसमैन के लिए। ठीक है, यहाँ पे दो पोस्ट रिजर्व है पीडब्ल्यूडी के लिए। इन सब में आप कैटेगरी वाइज जो है रिजर्वेशन देख सकते हैं। ठीक है, दिया हुआ ऑलरेडी। पेमेंट स्केल की बात करें तो इंजीनियरिंग ग्रेड जो ऑफिसर है उसमें आपको चौवालीस हज़ार नौ सौ आपका स्टार्टिंग जो है पे मैट्रिक्स रहेगा, लेवल सेवन। यहाँ लेवल सिक्स पैंतीस चार सौ। एंड ये सिर्फ आपका बेसिक है, इसमें डी ए एंड सब कुछ मिला के जो आपकी सैलरी बनेगी वो अप्रॉक्स फोर्टी फाइव के के आसपास, फोर्टी फाइव टू फिफ्टी के के आसपास बनेगी। यहाँ टेक्नीशियन ग्रेड वन में अगर आप देखेंगे तो लेवल टू की पोस्ट है उन्नीस हज़ार नौ सौ, यानी आपका अप्रॉक्स तीस हज़ार के आसपास पेमेंट स्टार्टिंग का होगा।
असिस्टेंट ग्रेड टू में पच्चीस हज़ार पाँच सौ and M T S grade one watchman के केस में अट्ठारह हज़ार रुपये यहाँ पे वेतनमान जो है वो रखा गया है। अगर ब्रांच वाइज यहाँ वैकेंसी देखेंगे, देखिए सीरियल नंबर वन और टू का तो दिया है, बट यहाँ थ्री फोर एंड फाइव, थ्री का स्पेशली टेक्नीशियन का नहीं दिया हुआ है। जनरली यहाँ जो वैकेंसी आती है टेक्नीशियन में इलेक्ट्रीशियन, वायरमैन एंड फिटर इन सब की आती है, बट हम लोग वेट करेंगे डिटेल नोटिस का कि उसमें किनको किनको यहाँ पे मौका दिया जाएगा इस बार। इंजीनियरिंग अगर इसमें देखें इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की बारह है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन की दो है, मैकेनिकल की पाँच एंड सिविल की एक। तो ऐसा ही कुछ आप टेक्नीशियन में भी समझ सकते हैं कि इलेक्ट्रिकल की थोड़ी ज़्यादा होगी, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की भी हो सकती है एंड फिटर की भी हो सकती है। इसके साथ साथ वहाँ पे टर्नर या मशीनिस्ट से भी कुछ वैकेंसीज आ सकती हैं। ठीक है, सीरियल नंबर टू की बात करें तो केमिस्ट्री की तीन है, इलेक्ट्रिकल में दो है, सिविल की एक एंड मैकेनिकल की एक पोस्ट है। नंबर ऑफ वैकेंसीज टेंटेटिव है, हो सकता है नोटिफिकेशन आने तक अगर इन्हें कुछ और डिपार्टमेंट्स या कुछ और वैकेंसीज खाली दिखेंगी तो उस डेट पे जो एक्चुअल नोटिफिकेशन आएगा उसमें ये नंबर ऑफ सीट जो है वो बढ़ाई जा सकती है, नंबर ऑफ वैकेंसी को बढ़ाया जा सकता है। अभी के लिए फ़िलहाल हम लोग वेट करेंगे एक नवंबर का, जब दस बजे इसका डिटेल नोटिफिकेशन एंड साथ ही साथ अप्लाई करने का लिंक, डेट, सारी चीज़ें जो हैं जारी की जाएंगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या मांगा जाएगा, क्या एक्सपीरियंस की डिमांड होगी या नहीं होगी, अप्रेंटिस की डिमांड होगी या नहीं होगी, उन सब के बारे में उस टाइम पे चर्चा करेंगे। वैसे प्रीवियस अगर रिक्रूटमेंट देखा जाए तो इसमें अप्रेंटिसशिप या एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया, जो फ्रेशर कैंडिडेट हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बट एज का क्राइटेरिया और सब कुछ के लिए हमें डिटेल नोटिफिकेशन का वेट करना होगा। आप लोग तैयारी अपनी करते रहिए। डीआरडीओ का भी एग्जाम आ रहा है, यूपीपीसीएल टीजी टू का एग्जाम आ रहा है। इसके अलावा जो आपने और फॉर्म फिलअप किए होंगे, ठीक है, उनके भी एग्जामिनेशंस की आप तैयारी पैरेलली करते रहिए। जैसे प्रिंटिंग प्रेस में वैकेंसी आई थी, नासिक की तरफ से भी आई थी, हैदराबाद की भी तरफ से आई थी, तो इन सब में लगभग पैटर्न सेम होता है एग्जाम का, आपकी तैयारी सभी में काम आएगी। थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। तब तक आप सभी लोग बने रहिएगा चैनल पे एंड सब्सक्राइब एंड लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you.